दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे फेसबुक का मोबाइल नंबर चेंज कैसे करते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और हम लोग सीखते हैं फेसबुक का मोबाइल नंबर चेंज कैसे करते हैं। दोस्तों फेसबुक का मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए सबसे पहले फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिएगा। फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ सिंपली 3 लाइन बटन पे क्लिक करना है। 3 लाइन बटन पे क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है और सिंपली सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद यहाँ सिंपली सेटिंग्स बटन दिखाई देगा, इस सेटिंग्स बटन पे क्लिक करना है। सेटिंग्स बटन पे क्लिक करने के बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिखाई देगा कॉन्टैक्ट इन्फो, इस कॉन्टैक्ट इन्फो पे सिंपली क्लिक कर देना है। कॉन्टैक्ट इन्फो पे क्लिक करने के बाद सिंपली ऐड फ़ोन नंबर पे क्लिक करना है। ऐड फ़ोन नंबर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर पूछेगा, तो अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लीजिएगा। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करते ही आपके मोबाइल पे एक OTP आएगा और उस OTP को इंटर करना है। OTP को इंटर करने के बाद यहाँ क्लोज पे क्लिक कर देना है। क्लोज पे क्लिक करने के बाद एक बार बैक जाना है और बैक जाने के बाद फिर कॉन्टैक्ट इन्फो पे क्लिक करना है और कॉन्टैक्ट इन्फो पे क्लिक करते ही यहाँ पे मोबाइल नंबर 2 शो करने लगेगा। तो पहले वाले मोबाइल नंबर को रिमूव करने के लिए पहले वाले मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे और पहले वाले मोबाइल नंबर पे क्लिक करने के बाद रिमूव पे क्लिक कर देंगे। रिमूव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टिक मारेंगे और टिक मारने के बाद रिमूव नंबर पे क्लिक कर देंगे। रिमूव नंबर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपसे आपका फेसबुक का पासवर्ड पूछेगा, तो अपना फेसबुक का पासवर्ड इंटर कर दीजिएगा। फेसबुक का पासवर्ड इंटर करने के बाद रिमूव बटन पे क्लिक करना है। तो देखिए फेसबुक का पासवर्ड इंटर करने के बाद रिमूव बटन पे क्लिक किए तो यहाँ पे मोबाइल नंबर चेंज हो गया, पहले वाला मोबाइल नंबर डिलीट हो गया। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग सीख गए होंगे कि फेसबुक का मोबाइल नंबर चेंज कैसे करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल पे न्यू आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।